Pregnancy में हमें क्या करना चाहिए और किस चीज़ से हमें अवॉइड करना चाहिए, किस चीज़ से हमें परहेज़ करना चाहिए, dos and don'ts of pregnancy, इस वीडियो में आज हम इसी बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम dr saima zaki है। आज हम बात करेंगे, सिंपल सिंपल बात करेंगे कि pregnancy में एक नॉर्मल हेल्थी pregnancy के लिए हमें क्या चीज़ें करनी चाहिए और किन चीज़ों से हमें अवॉइड करना चाहिए। सो, पहले तो हम बात करेंगे कि नॉर्मल pregnancy में हमें क्या करना चाहिए। याद रखिएगा कि pregnancy जो है एक फिजियोलॉजिकल फिनोमेना है। इसका मतलब है ये कोई बीमारी नहीं है, ये कोई पैथोलॉजी नहीं है। इसको जितने नॉर्मल तरीके से आप लेके चलेंगे उतना ही आप भी सुकून में रहेंगे और आपके घर वाले भी सुकून में रहेंगे। क्या चीज़ें हैं जो हमें pregnancy में करना चाहिए? सबसे कॉमन सवाल है कि हमें क्या खाना चाहिए। ठीक है, आपको बैलेंस डाइट लेनी है, हेल्दी बैलेंस डाइट, और जो को क्लीन हो, साफ़ सुथरे तरीके से बनी हो। तो इसका बहुत आसान तरीका है कि आपका जो दिल करता है खाने को, स्पेशली फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जब ज़्यादा चीज़ें खाने को दिल नहीं कर रहा होता, तो आपका जो दिल करता है खाने को आप उसे घर में बना कर खाइए। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है ताकि आप इन्फेक्शन से बच सकें। उसमें ज़रूरी नहीं है कि आपने हर चीज़ पहले ट्राइमेस्टर में ही खाना शुरू कर देनी है, उसमें नोज़िया भी है, वॉमिटिंग भी है। तो जो आपका दिल करता है आप हेल्दी तरीके से बनाएं और खाएं। जैसे जैसे pregnancy एडवांस होती जाती है, जैसे कि चौथा महीना या पाँचवा महीना, तो मदर की और बेबी की रिक्वायरमेंट्स चेंज होती जाती है। वहाँ पे हम कहते हैं कि अच्छा आप अपनी डाइट के अंदर प्रोटीन्स ऐड करना शुरू कर दीजिए, मस्ट है, किसी फॉर्म में भी जो आपको पसंद है, मटन है, चिकन है, एग्स की फॉर्म में, या अपने और साथ अपने में फ़ाइबर ऐड करें ताकि कॉन्स्टिपेशन से आप बच सकें। फ्रूट्स ऐड कीजिए जो आपको पसंद है। ठीक है, उसके अलावा जो है वेजिटेबल सैलड्स ऐड कीजिए, दूध का कंटेंट होना चाहिए, चाहे दही की फॉर्म में ले लीजिए, चाहे चीज़ की फॉर्म में ले लीजिए। तो आप ये जो है अपनी डाइट के अंदर इस तरह की चीज़ों को बैलेंस तरीके से ऐड कर लीजिए। इसमें दूसरी बात जो याद रखने वाली है कि आपकी pregnancy के रिक्वायरमेंट जो पहली ट्राइमेस्टर में है वो है कि आपने हंड्रेड कैलोरीज ज़्यादा लेनी है। ठीक है, सो इसका मतलब है बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। आ, आपने जो चीज़ अवॉइड करनी है वो ओवर ईटिंग है, बहुत ज़्यादा खाना, बाहर का खाना, ये चीज़ें आपने अवॉइड करनी है। एक तो इससे आप इन्फेक्शन से बचे रहेंगे, हेपेटाइटिस ए ई ख़तरनाक है, टाइफाइड ख़तरनाक है pregnancy में। उसके अलावा आपका बहुत फालतू का वज़न नहीं बढ़ेगा। ठीक है, सो आपने थ्रू आउट pregnancy बारह किलो वज़न अगर गेन करना है तो वो सारा का सारा वेट गेन जो है वो यूजुअली फिफ्थ मंथ के बाद हो रहा होता है। सो पहले ट्राइमेस्टर में आपने उतना ही खाना है और अक्लमंदी से खाना है। दूसरी बात कि आपको जो डॉक्टर आपको folic acid, iron, calcium prescribe कर रहा है वो आपने बाकायदगी से लेनी है। स्पेशली फॉलिक एसिड pregnancy के शुरू के तीन महीने में बच्चे के डिफेक्ट्स को अवॉइड करने के लिए दिया जाता है, तो उसको आपने बिल्कुल रेगुलरली जो है वो डॉक्टर के मशवरे के हिसाब से ही लेकर चलना है। जहाँ तक आपकी नींद की बात है, तो आपकी जो रिकमेंडेशन है कि आपको सात से नौ घंटे की नींद पूरी करनी है। अगर आप ये नींद पूरी नहीं करेंगे तो आप आवाज़ार रहेंगे। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी भी रखें, आप चलते फिरते रहें। ये आपको नींद, अच्छी नींद में भी मदद करेगा, आपकी बॉडी में जो दर्दें होती हैं उसको भी अवॉइड करेगा। सो फिज़िकल एक्टिविटी आपने एक नॉर्मल pregnancy में रखनी है। आपने बिल्कुल बिस्तर पर नहीं बैठना अनलेस कि आपके डॉक्टर ने आपको एडवाइस किया हो, ब्लीडिंग हो, कोई प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से उन्होंने आपको रेस्ट एडवाइस किया। अदरवाइज़ आपने अपनी नॉर्मल रूटीन की फिज़िकल एक्टिविटी को रखना है। अगर आप कोई एक्सरसाइज ऑलरेडी करते हैं तो डॉक्टर से मशवरे के बाद आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप नहीं करते हैं तो सिंपल एक्सरसाइज लाइक एरोबिक्स है, वॉक है, स्विमिंग है, ये आप ऐड कर लीजिए। ऐसी एक्टिविटी जिसमें बहुत जंपिंग है, चोट लगने का डर है, वो आपने अवॉइड करनी है। सो ये अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी को आपने अच्छा रखना है। इसके अलावा जो हस्बैंड के साथ ताल्लुकात हैं वो आप नॉर्मल तरीके से लेके चल सकते हैं, अनलेस कि आपको डॉक्टर ने मना किया हो। वो भी उन्हीं केसेस में मना किया जाता है जिसमें आवल नीचे होता है, थ्रेटेंड मिसकैरेज होता है, ब्लीडिंग हो रही होती है या पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन की शिकायत होती है, तो उस सूरत हाल में इस चीज़ को मना कर दिया जाता है। इसका मतलब है कि हम pregnancy को बहुत नॉर्मल तरीके से ही लेकर चल रहे हैं और हम सिर्फ वो चीज़ें अवॉइड करें जिसमें pregnancy को नुकसान होने का डर हो, जैसे कि आपको मैंने आउटसाइड फूड का कहा या बहुत स्ट्रेनस किस्म की, बहुत सख्त किस्म की जो है ना वो फिज़िकल एक्टिविटी का कहा। जो डाइट आपने pregnancy में अवॉइड करनी है वो है कि अनकुक्ड खाना, रॉ खाना, बाहर से लेकर नहीं खाना, ठीक है। स्पेशली अगर आप बाहर का खाना खा भी रहे हैं तो जैसे सैलड्स हैं, दूध वगैरह, जो चीज़ें कुक नहीं हुई वो चीज़ें आपने बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल करनी है। कैंड फूड जो होते हैं, जो कि डब्बों में बंद आते हैं, स्टोर्ड फूड होते हैं, वो आपने बिल्कुल अवॉइड करनी है। एक्स्ट्रा कैफ़ीन आपने नहीं लेनी है। स्मोकिंग, अल्कोहल, इन चीज़ों से भी आपको आ, मना किया जाता है। अगर हम फ्रूट्स की बात करें तो जिन फ्रूट्स से आपको मना किया जाता है वो पपीता है। पपीता में कुछ ऐसे एंजाइम्स मौजूद होते हैं जो वक्त से पहले डिलीवरी लेके आ सकते हैं, या पाइनएप्पल है या ग्रेप्स के बारे में भी यही कहा जाता है। तो ये तीन फ्रूट्स को छोड़ के बाकी हर तरह का फ्रूट आप अपनी डाइट में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप एहतियात से चलेंगे, इन चीज़ों पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह एक सक्सेसफुल नॉर्मल pregnancy में, नॉर्मल pregnancy एक हेल्दी बेबी के अंदर और हेल्दी मदर में एंड अप करेगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अगर आप इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।